तो लेकिन पिछले कुछ समय से मैं ये देख रहा हूं बच्चों में एक तो सरकार के तरफ से भी कुछ वो नहीं है बच्चों के परती रोजगार के परती कुछ अविदन सीलता है नहीं बिल्कुल बच्ची जाता है साधी वहा कृष्टी इतना आने लगते हैं कि जैसे उसक लड़की 20 साल के हो बाई साल के हो उसाधी करने लिए क्या रुजाए नमस्तार दोस्तों स्वागत आप सभी का हमारे चैनल गाम गवांड में मैं हूं अनिरुत चवहान जैसा कि आप सब जानते हैं आज रोजगार की जिस तरीकी से जुरूर हर व्यक्ति को लग रही है तो समाजिक हो राजनेतिक हो या फिर आजकल तो सबसे जाता जो चिंता का विशे है वो हैं कि साधियां अगर आप के पास कोई रोजगार नहीं है और वो भी गोर्मेंट रोजगार तो जल्दी से आपकी साधी नहीं होने वाले है भले ही आपके पास 20-50 विगा जमीन हो वो सा ओप्रद्टरी में ये एक सेंटर है सामली में जो की सझे सर चला रहे हैं जो की गांउ कंडेला के रहने वाले हों किसान परिवार से बोलोंग करते हैं layध कि अŞ但 कि मुझे आईम में यह सांबलना है सैकड़ो बच्च आप के आँसे फड़का रोजगार पर हैं मैं बहुत सारे उसे मिला हूँ आपकी काफी तारीफ सुनने को मिलती है चाहिए किसी भी गाव में चला जाओं कि सर देखे मैं 2002 में ने वह की थी ग्रजविसन उसके बाद में इलाबाद रहा लगवर चार-पांच साल इलाबाद रहने के दोरानी मेरा पहली बार यूपीसी क्लियर हुआ था प्री उसके बाद संगर चलता रहा प्री में इन्स देते रहे दो हजार नो और दो हजार ग्या सब्सक्राइब करना चाहता है इसके लिए जाना चाहता था तो देख यह कुछ हजा हो सकता है क्या तो मेरे पास एक विकल्ब था कि मैं कोचिंग कराऊंग ने पास और विकल्ब राष्टान का भी था डिश्टिक ग्रामपुर पड़ता है वहां का इलाबाद का भी था लेकिन मैंने अपने इस्टिक साम्बली में रहकर ही क्यारी करन करने के मुल्हां बाट बच्चोगोख करान के सोची और मुझे लाग कि मैं अपना जो एक्स्पिनेंस है मेरा जो अनुभाव किया है मैंने 12 साल के त्यारी के दोरान वो अनुभाव में बच्च को बाट से को बच्च न दे सको अगा बच्चिंग का तो इतना रोल होता है क बनेगा इसमें टीचर की भूमिका इतनी होती है कि वो अपने अनुभाव को बच्चों को दे सकें सामली में रहा में सामली में 2013 से अपना डिस्क्रवरी कोचिंग स्ट्यूट चला रहा हूं और तब से लेकर आज तक लगवाग हजारों पच्चे हैं जो विभीन पदों पर काम कर रहे हैं फुलिस में भी हैं यूपैसा में भी हैं रेल्वे में भी हैं और यहां तक की सची व बच्चों में एक तो सरकार के तरफ से भी कुछ वो नहीं है बच्चों के परती रोजगार के परती कुछ अविधन सीलता नहीं बश्यूट हम नोर्थ इंडिया और साओ्ध इंडिया में इस लगा डिफ्रेंट्ट अगा नोर्थ इंडिया के लोग ज़ाएं फ़र्या के क्या किसों कराएगा तो सरकाई नोक्र अगर शिफाई भी है तो उसके भी समाज में समाजी सोरुका रिता समाज में उसका सम्मान सम्मान बहुत बढ़ जाता है साधी उगा क्रिष्थिय अतना आने लगते हैं जैसे उसके उमर भली अगर 35 साल कोई बच्चा नोक्री भी लग कि नोक्री का हमारे यहां हो है लेकिन पिछले कई सालों से सरकार की सरवेदन सेलता विकुल खतम होगे योगां के पर और मैंने यह देखा अपना नुभव किया मैंने कि पिछले कुछ समय से बच्चों के अंदर जब नोक्रिया नहीं है आर्मी भरती नहीं निकल रही पु बेरोज़कार सड़क पर दक्याख़ारा है बच्चारा क्या करेगा हम लोग तो बहुत इन से बच्चों के हम पर आते हैं जो बीच साल के बाइसा को बीच साल के हम उनकी मॉनों सा जान रहे हैं कैसी है और बच्ची इतना प्रेशान है समय सान कि बस बैट कांके बच्चर पुछ नहीं है चार साल से आर्मी में भड़ती नहीं आई पुलस में भड़ती ऐसी है बस कभी 26 जार करे घृड महीं नहीं नहीं देती है। या फिर अपराद के भीचे अपराद के छेतर में उचले जाते हैं इसको रोखने के लिए सरकार को परियास कर रही है या आप कोई संदेश देना चाहेंगे ताकि युवा इस तरफ ना जाए मेरा तू बच्चों को देखो दोनों तरफ मैं सरकार से भी अनुरोद करूगा कि सरकार को इतनी जो भीड है हमारी जो युवां की जो भीड है हम इसको भीड है हम इसको मानों संदल करना चाहिए इनको हमको ऐसे रोजगार दे सरकार सरकारी नोकरी नहीं रे सकती यह बात है यह कि सबको सरे नोकरी नहीं मिल सकती लेकिन रोजगार की कुछ ऐसे तो आफसर सब्सक्राइब चीजिए कि जो बच्चा ग्रेशन करता है यह करता है उसके पास कुछ आशा होना चाहिए यह रहां कि नहीं सिक्सानिती में सरकार उसके पास कुछ ना पहरोजगा करने का उसके पास लेकिन सरकारी नोक्री के पड़ती जो आभी भी आकर्षन है हमारी चेतर में वो कम नहीं होगा, और दूसरी बात यह मैं जो विरोजगार बच्चे हैं उनका कहना चाहता हूं अभी ऐसा दोर चल रहा है जिसमें आपके पास अच्छा बनने का एक समय है आप इस समय का अपने लिए पोजिकिव यूज करें शगरात्मक इस्तमाल करें जो चीजा आपकी कमजोर है उन्हें आपके बच्चे अपनी चीजों को अपना जोब्या पढ़ते हो किसी चीजों करें मजबूत करें किताबे पढ़ें जो कि पहले का परिवार अपने पुलिट आ उसका इस्थिमाल रहे और अपने परिवार में अपने गाउंने समाज में रहकर जो आपके बड़े हैं जो हुआ कर रहे हैं उनका आदस माने कि जैसे उनुने सफलदा करें हम भी सबस्क्राप करें तो इस आप दको आउसर के रू हमारे बच्चे ज़्चे से जयदा ज़्या से किसान परिवार बिरोंग करते हैं। लेकिन आपके दिमाग में कैसे आया मुझे आये से बनना है और देश की सवा नहीं है। बात 2001 की है मेरी सारी स्कुली वह दरहदून से हुई है। देहादून डेवीपीजी कॉलिस और गांधी इंटर कॉलिस से मैं पड़ाओं तो देहादून में ऐसा सहर है जो एजुकेशन का हब है बहुत पहले से तो वहाँ हमारा गुरूप थे कहीं हमें एक बार एक शादी में गई वे थे बात तुनिस्टो निंजान में 2001 की बादे स होता है तो क्योंकि वह ऐसा दोर था कि उसमें हम भी कुछ अपना लक्से बना रहे थे कि हमको क्या करना है क्या करना है तो वह तो पॉइंट आज तक मेरे दिमार्ग में रहता है आई-पेस के पीछे इतनी भीड़ लोग खड़े वे इंट्रिवू ले रहे लोग बाग जा को हमें जाता है ना तो राज से मिलके रहते हैं और कोई दोस्त मिलके बहुत साथे तो उन्हों की फिर एक हमारे मित्र है उमतार सिंग सचिवाल्य में समय से क्टेट में सचिव आऊ हूँ तो वह हमारे गुरू बहुत है तो वही मुझे इलाबाद लेके गए ते करने के ल दिन पड़ती हे और भी बढ़ती जा theatे जया रही है सरकार इस तरफ कोई डियान नहीं देगई नहीं है नहीं तो घ्षानी की तरफ नहीं इनके रोजगार ड्याय की ayuda कैसे त्यारी कर सकते हैं अप कैसे अच्छे से रोजगार का सकते हैं इसकीक लिए सामली में एक इंटर एं अगर आप सामली से बिलोंग करते हैं तो डिस्परवी पर जुरूर आएं यहां पर डेमो लेकर जुरूर जाएं ताकि आपको पता लग सके मविश्य में क्या होने वाला है और आपको कैसे पढ़ना चाहिए जन्यवाल